Guys welcome to my channel Arun ki Pathshala. So अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर करना और कमेंट करना। सो, आज मेरी डीवी थी तो मैं बताऊंगा कि आज डीवी में कैसे क्या रहा और कौन कौन से डॉक्यूमेंट चाहिए थे और कितनी फ़ोटो कॉपीज़ चाहिए थी हर एक डॉक्यूमेंट की। तो शुरू करते हैं। सो, जो पहले देख लेते हैं कि कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स चाहिए थे। डॉक्यूमेंट्स में आ गया एक तो आपको ये सारे डॉक्यूमेंट्स चाहिए थे। एक एप्लीकेशन फॉर्म चाहिए था, डोमिसाइल सर्टिफिकेट चाहिए था, डीओबी सर्टिफिकेट चाहिए था, कैटेगरी सर्टिफिकेट होना चाहिए अगर है आपकी कैटेगरी तो, टेंथ मार्कशीट और diploma, twelfth marksheet and diploma, graduation की सब सेमेस्टर या ईयर्स की मार्कशीट्स और डिग्री, पीजी मार्कशीट्स और डिग्री, आइडेंटिटी प्रूफ और एक फ़ोटो चाहिए थी। अब अब जिनके पास क्वेश्चन अराइज होता है कि जिनके पास डीओबी सर्टिफिकेट नहीं है तो उनके लिए डिप्लोमा भी चल जाएगा। अगर सपोज़ करके आपके पास जो ग्रेजुएशन की डिग्री या प्रोविजनल डिग्री भी नहीं है और जो दूसरी वाली डिग्री होती है वो भी नहीं है, तो आपके पास ग्रेजुएशन की सारी मार्क मार्कशीट होनी चाहिए, ईयर वाइज और सेमेस्टर वाइज सारी होनी चाहिए। ऐसे ही पीजी के लिए बोलूँगा तो अगर इतना होगा तो हो जाएगा आपका, कोई इशू नहीं आएगा। और अगर आपके पास ये सारे डॉक्यूमेंट हैं तो सबका सबका ही करवा लें और एक एक फ़ोटो कॉपी, एक फ़ोटो कॉपी लग रही थी उधर तो, और एक, इन सब की एक एक फ़ोटो कॉपी चाहिए उधर और एक फ़ोटो चाहिए थी। तो बाकी जो स्टाफ था ठीक था, अच्छा था, मतलब कोऑर्डिनेट करने वाला था, इतना कोई इशू नहीं क्रिएट कर रहे थे कि ये वाला डॉक्यूमेंट नहीं है तो जाओ बाहर से करा के लाओ, वो इतना कोई इशू क्रिएट नहीं हो रहा था। बस आपके ये सारे डॉक्यूमेंट होंगे तो वेल एंड गुड हो जाएगा, कोई इशू क्रिएट नहीं होगा। सो, जैसे अब क्वेश्चन राइज बच्चों को आ रहा होगा कि कितना टाइम लगता है डीवी में, ये डिपेंड करता है। जैसे अभी पचास पचास के ग्रुप है, जैसे हमारे आज आज हमारे इधर डेढ़ सौ बच्चों का था तो पचास पचास के उन्होंने तीन काउंटर बनाए थे, तीन जगह हो रहा था, तो उधर से फिर कलेक्शन हो रही थी। तो वैसे तो रैंडमली बच्चे लाइन लग रहे थे रैंडमली, और जिनका आ रहा था नंबर वाइज वो ऐसे ही जैसे जैसे हो रहा था, दो बार चेकिंग हो रही थी, एक जगह पहले अरेंजमेंट हो रही थी, जो भी फ़ोटो कॉपीज़ आपने लाई होंगी और ओरिजिनल एक बार उधर चेक हो रहे थे और अरेंज हो रहे थे। फिर एक सर के पास जाना पड़ा था, सर एक काउंटर दूसरे काउंटर में सर बैठे हुए थे, वहाँ जाना था तो वहाँ सर चेक कर रहे थे और अच्छे थे, कोई वो नहीं था कि बिहेवियर भी उनका अच्छा था, कोई ऐसा इशू क्रिएट नहीं हुआ। सो बस आज इतना ही। तो डर पैनिक करने की कोई बात नहीं है, आराम से जाओ और डीवी दे के आ जाओ, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। तो दो तीन घंटे में ही, तीन चार घंटे में मैक्सिमम आप फ्री हो जाओगे। सो, आज के लिए इतना ही। सो डॉक्यूमेंट आप एक बार फिर से देख लो, ठीक है? Okay, thank you.